Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दौरान हम फंडामेंटल्स ऑफ soil science में soil profile के बारे में बात करने वाले हैं। soil profile क्या होती है ये आप जानते ही होंगे कि vertical section of the soil from surface to the parent material. Vertical section यानी हम जब ऊपर से नीचे की तरफ जाएं, है ना, तो वर्टिकली अगर हम सॉइल को जब ऑब्जर्व करें तो इस तरह से हमें उसके अंदर कुछ लेयर्स दिखाई देती हैं। तो इस तरह से जो हमको लेयर दिखाई दे रही है, तो हम जो देख रहे हैं सबसे ऊपर की लेयर यानी इसको हम सरफेस कह सकते हैं। तो सरफेस से लेकर नीचे तक यानी पेरेंट मटेरियल, पेरेंट मटेरियल यानी जिससे सॉइल बनी है। तो जिससे सॉइल बनी है इससे मेरा मतलब ये है कि हम जिसे रिगोलिथ भी कहते हैं। आप जानते हैं कि जो सॉइल होती है वो रॉक से ही बनी होती है, क्योंकि रॉक्स जो होती हैं उनकी वेदरिंग होती है तो उससे रिगोलिथ बनता है और उस रिगोलिथ के ऊपर काफ़ी सारी सॉइल फॉर्मिंग प्रोसेस होती हैं और सॉइल फॉर्मिंग प्रोसेस से होने से सॉइल बन जाती है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो वो पेरेंट मटेरियल है उसी के ऊपर काफ़ी सारे अलग अलग हॉरिजॉन्टल हम देखते हैं, हॉरिजॉन्टल यानी क्षैतिज हम देखते हैं लेयर्स बनती हैं जो सरफेस के पैरेलल होती हैं। तो इस तरह से जो अलग अलग हम देखते हैं लेयर्स बनती जाती हैं जिन्हें हम horizons कह देते हैं। तो इन horizons को जब हम देखते हैं वर्टिकली सेक्शन के रूप में देखते हैं, वर्टिकल सेक्शन का मतलब आप समझ गए, ऊपर से नीचे की तरफ हम ऑब्जर्व करें तो इस तरह से उसका वर्टिकल सेक्शन के ऊपर के रूप में जब हम उन्हें देखते हैं तो उसे क्या कहते हैं, हम soil profile कह देते हैं। तो इसका मतलब आपको ये समझ आ गया कि soil profile के अंदर क्या होते हैं, horizons होते हैं, soil horizons होते हैं या सॉइल की लेयर्स होती हैं, अलग अलग तरह की लेयर्स होती हैं। तो अब हम देखते हैं कि ये जो लेयर्स हैं यानी हम soil horizon जो कह रहे हैं ये दो तरह की क्लासीफाई किए जा सकते हैं। soil horizons दो तरह से कैसे क्लासीफाई क्लासीफाई किए जा सकते हैं, तो उसमें हम सबसे पहले देखते हैं genetic soil horizon और दूसरे हम देखते हैं diagnostic soil horizon. Genetic soil horizon और साथ में diagnostic soil horizon. तो ये जो genetic soil horizons हैं ये हम देखते हैं एक तरह से क्वालिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, क्वालिटेटिव होते हैं, क्वालिटेटिव होते हैं। या आप इस तरह से समझ सकते हैं कि जब सॉइल बन रही है या किसी भी तरह की सॉइल बन रही है तो उसके अंदर हम देखते हैं कि genetic horizons तो देखे जाते ही हैं। कोई भी सॉइल, ट्रू सॉइल तब कहते हैं हम उसे जब उसके अंदर कुछ इस तरह की horizons बन जाते हैं। इस तरह के Horizon यानी मेरा मतलब है genetic horizons बन जाते हैं। तो genetic horizon एक तरह से क्वालिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, सॉइल की क्वालिटेटिव होते हैं ये। इनके अंदर हम देखते हैं कि ये आ, हर एक सॉइल जो भी ट्रू सॉइल जिसे हम कह रहे हैं उसके अंदर ये डेवलप होते हैं। और जो दूसरी तरफ हम देखते हैं diagnostic horizon, diagnostic horizon जो है वो क्वांटिटेटिव होते हैं। क्वांटिटेटिव से मेरा मतलब ये है कि उसके अंदर किसी पर्टिकुलर अमाउंट, किसी चीज़ का पर्टिकुलर अमाउंट ज़्यादा है या कम है, उसके बिहाफ पे हम देखते हैं उन्हें diagnostic horizon कहते हैं।
जो कि सॉइल क्लासिफिकेशन में काम आते हैं, है ना। diagnostic horizon के बारे में हम अच्छे से दो पिछले वीडियोस के अंदर बात कर चुके हैं। diagnostic horizon क्या होते हैं, दो तरह के होते हैं, एपीपेडोन और एंडोपेडोन। एपीपेडोन जो है वो नंबर में नौ होते हैं और एंडोपेडोन नाइनटीन होते हैं, है ना। तो उनके बारे में हमने अच्छे से बात करी थी। तो फॉर एग्जांपल आपने जाना था कि आर्जिलिक जो आ, हम देखते हैं Horizon हमने देखा था, उसमें वो क्ले का फॉर्म, जब उसमें से अमाउंट घट जाता है, क्ले का अमाउंट कम हो जाता है, तो उस कंडीशन में हमने उसे क्या कहा था, आर्जिलिक Horizon कहा था। तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये diagnostic horizons जो हैं वो क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करते हैं कि उसमें किसी चीज़ की क्वांटिटी कैसी कम है या ज़्यादा है, जिसके बिहाफ पे हम सॉइल का क्लासिफिकेशन करते हैं। जबकि हम देख रहे हैं genetic जो क्लासिफ genetic जो soil horizons हैं वो क्या है, वो हर एक जो सॉइल जो बन रही है तो उसके अंदर इस तरह के horizons तो देखे जाते ही हैं, है ना। हो सकता है ओ ना हो, जैसे कि O Horizon जो है वो ऑर्गेनिक Horizon को रिप्रेजेंट करता है, तो ऑर्गेनिक मैटर कभी हम देखते हैं कुछ सॉइल्स में नहीं होता है, तो उस केस में हम कह सकते हैं। लेकिन ये कुछ जो मेन है जैसे कि A horizon, B horizon, C horizon, तो इस तरह के Horizon जो है वो बेसिकली देखे जाते ही हैं, तो इन्हें हम genetic horizon के रूप में समझते हैं। ओके, समझ आया। तो कहने का मतलब genetic horizon और diagnostic horizon में कुछ फ़र्क होता है। अभी जो genetic horizons हैं इन्हें हम तीन तरह से और डिवाइड कर देते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले हम कहते हैं Master Horizon. जो Master Horizon है यानी बड़े Horizon के रूप में जिन्हें हम देख रहे हैं, तो वो हैं छः, यानी सिक्स हैं Master Horizon, जो कि हैं ओ, ए, ई, बी, सी और आर। कुछ जगह आप पढ़ेंगे तो आपने हो सकता है पढ़ भी रखा हो, पांच Master Horizons बताए जाते हैं, है ना। तो वो जब क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो हमें ऑप्शंस के हिसाब से आंसर टिक करना होगा। पर कभी-कभी जैसे टीचर्स वगैरह भी हमें बताते हैं कि पांच मेन Master Horizons है, लेकिन कुछ जगह वो बुक्स के अंदर इन्हें छः मेंशन किया गया है, तो हम इसलिए मैंने यहाँ पे छः को रिप्रेजेंट किया है। कुछ लेयर्स और मेंशन की जाती हैं, जैसे कि L layer, M layer, है ना, और साथ में W LAYER. तो इस तरह से कुछ और भी लेयर्स को रिप्रेजेंट किया जाता है, जो आगे अब हम जब पढ़ रहे होंगे तो उस दौरान मैं आपको बीच बीच में उनके बारे में भी बताऊंगा। ओके, तो Master Horizons होते हैं, छः होते हैं, याद रख सकते हैं। उसके बाद transitional horizon, transitional horizons जो होते हैं, अब ये जो Master Horizon है ना, इन्हीं के हम देखते हैं मिक्सचर के रूप में इन्हें समझा जाता है। मिक्सचर के रूप में समझा जाता है, इससे मेरा मतलब ये है कि Master Horizon कोई ऊपर का हो या नीचे का, तो उन दोनों के ही कैरेक्टर किसी पर्टिकुलर एक जोन के अंदर देखे जा सकते हैं कि कुछ कैरेक्टर इसके हैं, कुछ कैरेक्टर नीचे वाले के हैं, तो उन बीच का जो कॉम्बिनेशन है तो उस कॉम्बिनेशन Horizon को हम transitional horizon कहते हैं। क्लियर है? इसे हम दो कैपिटल लेटर्स को मिला के रिप्रेजेंट करते हैं। जो Master Horizons हैं उन्हें तो कैपिटल सिंगल कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है, जबकि जो transitional horizons हैं उन्हें दो कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर लिखा है A B horizon, A B capital में, बी भी कैपिटल में, तो जो पहला कैरेक्टर है उसके कैरेक्टर उसमें ज़्यादा होंगे, पहला अल्फ़ाबेट है, जो पहला अल्फ़ाबेट जैसे मैंने ए बी बोला तो उस ओरिजिन के अंदर ए की प्रॉपर्टीज़ ज़्यादा होंगी एज़ कंपेयर टू बी। तो इस तरह से हम देखते हैं इनकी क्या की जाती है, नेमिंग की जाती है। और उसके बाद हम देखते हैं subordinate distinction, subordinate distinction in master horizon, यानी इन मास्टर होरिजन के ही पर्टिकुलर कोई स्पेसिफिक आपको इंफॉर्मेशन बतानी है तो उसके नीचे हम देखते हैं स्मॉल लेटर के अंदर, है ना, स्मॉल लेटर के रूप में हम उसके और देख सकते हैं इंफॉर्मेशन के लिए रिप्रेजेंट करते हैं। तो उस कंडीशन में उसे सब ऑर्डिनेट डिस्टिंक्शन कह दिया जाता है कि भैया आपको पर्टिकुलर कोई डेजिग्नेशन के बारे में बताना है, पर्टिकुलर कोई खासियत बता, बतानी है किसी ओरिजिन की, तब आप क्या करते हैं इन मास्टर ओरिजिन के नीचे भी एक छोटे कैरेक्टर्स को यूज़ करते हैं। अब इनकी लिस्ट बहुत बड़ी होती है, मतलब इनके अंदर काफ़ी सारे हम देखते हैं डिस्टिंक्शंस हैं जिनकी लिस्ट जो मैं यहाँ रिप्रेजेंट नहीं करूँगा, लेकिन आपके पास स्क्रीन पर अवेलेबल हो जाएगी, तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और ताकि आप उन्हें लर्न कर सकें। ओके, तो इस तरह से एक दिमाग में इमेज बन चुकी होगी कि SOIL profile है क्या, ठीक है। तो क्या सिर्फ इतना ही इंपॉर्टेंट है SOIL profile के बारे में बातें? नहीं, SOIL profile है क्या ये तो समझ आ गया आपको। SOIL profile के अंदर हम देखते हैं उनकी डेप्थ कितनी मानी जाती है, इसे भी याद रखें। SOIL profile की डेप्थ क्या आप जानते हैं कितनी होती है? अंदाज़ा लगाइए कितनी हो सकती है। हो सकता है आपके दिमाग में हो इसका आंसर कि 1.5 मीटर से 2 मीटर यानी 2 मीटर, डेढ़ से 2 मीटर तक गहराई तक माना जाता है किसे, SOIL profile को। इसे भी आप नोट करके लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ में आप ये भी ध्यान रखें कि इन सभी के अंदर जो मास्टर ओरिजिन की जो खास बातें हैं ए ई बी सी आर, इनमें से सीधे सीधे क्वेश्चन हमसे जो पूछ लिए जाते हैं तो उनके बारे में अब हमें डिटेल्स में बात करनी है। ओके, साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो से पहले के वीडियोज़ में हम सॉइल क्लासिफिकेशन, सॉइल फॉर्मेशन, इन सब के बारे में अच्छे से बात कर चुके हैं। यानी पीडोलॉजी के कई सारे टॉपिक्स जो है मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। अगर वो वीडियोज़ आपने नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं O Horizon और साथ में A Horizon के बारे में। तो सबसे पहले O horizon, O for organic matter, आप समझते ही हैं। तो कहने का मतलब these are dominated by organic matter. O horizon जो है वो ऑर्गेनिक मैटर से डोमिनेटेड होता है। ऑर्गेनिक मैटर किससे बना होता है? तो आप जानते हैं कि जो डेड प्लांट और एनिमल के रेजिड्यू हैं, डेड प्लांट एनिमल के जो मटेरियल है उसी के डिकम्पोजिशन से ऑर्गेनिक मैटर बनता है। तो हम देख रहे हैं प्लांट और एनिमल का जो भी मैटर अगर अवेलेबल है किसी सॉइल के ऊपर की लेयर में तो उसे हम O Horizon कह रहे हैं। तो क्या O Horizon हर सॉइल के अंदर देखा जाएगा? तो हम कहते हैं नहीं। क्यों? क्योंकि हम देख रहे हैं इन एरेबल लैंड्स, एरेबल लैंड मतलब जहां हम देख रहे हैं कल्टीवेशन करते हैं, जहां खेती वगैरह होती है, है ना, तो arable land O horizon is absent, तो हम वहाँ कहते हैं O Horizon प्रेजेंट नहीं है।
तो कहाँ है प्रेजेंट? तो हम देखते हैं these are generally present in forest और ग्रासलैंड एरियाज। तो फॉरेस्ट के अंदर आप भी जानते हैं कि प्लांट्स भी बहुत सारे हैं और एनिमल्स भी बहुत सारे हैं, तो उनका रेजिड्यू है ना, तो प्लांट्स वगैरह के रेजिड्यू या एनिमल के रेजिड्यूज जो हैं ज़्यादा अवेलेबल होंगे। जिनका डिकम्पोजिशन हो चाहे ना हो, वो मैटर अगर ज़्यादा से ज़्यादा अगर सॉइल के ऊपर की लेयर में प्रेजेंट है तब उसे हम क्या कह सकते हैं, O Horizon कह सकते हैं। समझ आई आपको बात? तो O Horizon कहाँ प्रेजेंट कहेंगे हम, फॉरेस्ट और ग्रासलैंड एरियाज़ के अंदर। एरेबल लैंड जहाँ हम कल्टीवेशन करते ही रहते हैं, सॉइल को उलट पुलट करते रहते हैं, तो वहाँ हम देखते हैं सबसे ऊपर होरिजन कौन होता है, तो हम देखते हैं A Horizon होता है। ठीक है, समझ आई आपको बात? तो हम देखते हैं जनरली जो सॉइल है उसका टॉप होरिजन किसे कहेंगे, तो A Horizon को कहेंगे। तो top most horizon of the soil अगर आपसे पूछा जाए तो आपका जवाब होगा A Horizon. लेकिन आपसे पूछा जाए कि top most horizon of the soil in the forest areas या इन ग्रासलैंड एरियाज, तब आप आंसर करेंगे O Horizon. समझ आता है आपकी बात, है ना? तो अब हम देखते हैं O Horizon जो है इसे दो तरह से डिवाइड किया जाता है, है ना, ओ वन और O two. O one horizon वो होगा जिसके अंदर हम देख रहे हैं अनडिकम्पोज ऑर्गेनिक मैटर होगा, डिकम्पोज मटेरियल डिकम्पोज हुआ ही नहीं है ऑर्गेनिक मैटर, है ना। जैसे हमने केले का छिलका डाला तो वैसे कि वैसे ही पड़ा रह गया, वो डिकम्पोज ही नहीं हुआ। डिकम्पोज मतलब जो है सॉल्युबल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाए जिससे पौधा ले सके, ऐसी फॉर्म, है ना। तो ऐसी फॉर्म में बदला ही नहीं तो उसे अनडिकम्पोज मटेरियल कह दिया। रॉ मटेरियल भी कह सकते हैं हम इसे कि भाई देख के ही हम समझ सकते हैं कि हाँ ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज नहीं हुआ है, तो ऐसे होरिजन को हम ओ वन कह देते हैं, ओ वन कह देते हैं। और ओ टू क्या होता है, जब हम देखते हैं डिकम्पोज ऑर्गेनिक मैटर जब देखते हैं तो उसे हम कहते हैं ओ टू होरिजन। अब कुछ जगह आप जब पढ़ेंगे तब इसे ओ ए, ओ बी और ओ सी के रूप में भी रिप्रेजेंट किया जाता है। तो वहाँ हम देखते हैं ऑर्गेनिक मैटर के रूप में ही बताते हैं कि बिल अनडिकम्पोज्ड है ओ ए कह दो, मॉडरेटली डिकम्पोज है और साथ में हाईली डिकम्पोज्ड है, हाईली है तो कह दो ओ सी, मॉडरेटली अगर डिकम्पोज है तो ओ बी कह दो। तो इस तरह से वहाँ पे टर्म्स दी जाती हैं, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है, आपको पता होनी चाहिए। और उसके बाद हम देखते हैं A Horizon. तो इसके अंदर मेन बात आपको मैंने बताई कि the top most horizon of the soil. ये जो चार पॉइंट मैंने यहाँ लिखे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें ज़रूर याद रखिएगा, है ना। तो अब इनके बारे में डिस्कशन करेंगे, लेकिन ऊपर देखते हैं constitute mineral horizon. A horizon को मिनरल होरिजन कहते हैं। ऑर्गेनिक ऊपर वाला हो गया, तो ऑर्गेनिक के अलावा सॉइल में क्या होता है, तो मिनरल्स होते हैं। और क्या होता है, सॉइल होता है, वाटर भी होता है, सॉरी वाटर भी होता है और एयर भी होती है, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो सॉइल है, सॉइल के कंपोजिशन के अंदर हम देखते हैं ऑर्गेनिक मैटर के अलावा मिनरल्स भी हैं। तो मिनरल होरिजन किसे कह रहे हैं, A Horizon को कह रहे हैं, याद रखेंगे आप, है ना। That are formed at the surface, जो या तो सरफेस पे होते हैं या होते हैं below the O horizon. O horizon के अगर प्रेजेंट है तो उसके नीचे है। क्लियर है ये बात। तो हम देखते हैं top most horizon of the soil, इसे मिनरल सॉइल भी कह दिया जाता है, मिनरल होरिजन भी कह दिया जाता है। साथ में इसकी डेप्थ जो होती है वो याद रखें आप, ज़ीरो टू फिफ्टीन सेंटीमीटर होती है। अभी मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया था कि SOIL profile की जो पूरी डेप्थ है वो कितनी थी, 1.5 टू 2 मीटर, आपको याद है। तो ये आप याद रखें zero to fifteen centimetre होती है। क्लियरिटी है। उसके बाद हम देखते हैं मोस्ट फर्टाइल Horizon अगर सॉइल में है तो कोई कौन सा है, तो हम देख रहे हैं A Horizon है, क्योंकि जनरली O Horizon तो हमने देखा है ही नहीं, तो फिर कौन सा Horizon को सबसे ज़्यादा मोस्ट फर्टाइल कहा जाएगा, तो इसी को कहा जाएगा। और मिनरल्स आप भी जानते हैं, ऑर्गेनिक मैटर के अलावा मतलब जो भी हम देख रहे हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, नाइट्रोजन, फास्फोरस और हम देख रहे हैं पोटेशियम जैसे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, तो ये सारी चीज़ें अगर सबसे ज़्यादा अगर देखी जा सकती हैं तो वो A Horizon में देखी जा सकती हैं। क्लैरिटी है, याद रखिएगा इस चीज़ को। और हम देख रहे हैं mixed form of organic nutrient and mineral. यहाँ हम देखते हैं कि A Horizon के अंदर कभी-कभी O Horizon का ऑर्गेनिक मैटर का मिक्सचर भी देखा जाता है, तो ये हम देखते हैं मिक्स्ड फॉर्म कही जाती है ऑर्गेनिक मैटर और साथ में मिनरल्स की। साथ में cultivation, pasturing, fertiliser application और मशीनरी का इस्तेमाल करना यानी ट्रैक्टर वगैरह चलाना, है ना, uses etcetera are performed in the A horizon. इसे भी आप याद रखें कि जो भी हम देख रहे हैं एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई प्रैक्टिसेस जो हम कर रहे हैं एरेबल लैंड पे, वो किस Horizon में हो रही हैं, तो A Horizon में हो रही है, इसे भी आप याद रखें। ठीक है, आगे बातें समझ में। अब मज़े वाली बात यह है कि A Horizon को भी तीन तरह से नाम दे दिए जाते हैं, डेसिग्नेशन दिए जाते हैं कि ए वन, ए टू और ए थ्री। ओ को भी दे दिया था ओ वन, ओ टू और O A, O B, O C के रूप में। अब ए वन, ए को भी तोड़ दिया, ए वन, ए टू और ए थ्री। ए वन क्या है, ए वन तो यही है जो हमने पढ़ लिया है ना, साथ में ए टू क्या है उसके बारे में नेक्स्ट स्लाइड में बात करेंगे, और उसके बाद नीचे हम देखेंगे ओ थ्री, ए थ्री क्या है तो उसके बारे में नेक्स्ट स्लाइड के अंदर बात करेंगे। ओके, I hope यहाँ तक तो आपको समझ आ ही गया कि O Horizon और A Horizon क्या होते हैं। ओके, तो चलिए आगे horizons के बारे में बात करते हैं। तो हम देखते हैं ई Horizon. तो मैंने अभी आपको कहा कि ई Horizon को ही हम ए टू Horizon भी कहते हैं, ए टू Horizon है ना। अब देखो ये कंफ्यूजन थोड़ा सा बढ़ने वाला है, तो इसको मैंने यहाँ पे इस तरह से रिप्रेजेंट कर दिया है। तो यहाँ इस चीज़ को समझ लेते हैं। ओ को क्या कहा था, ओ वन और ओ टू के रूप में डिवाइड कर दिया था। ए को अपन ने क्या दिया, ए वन, ए टू और ए थ्री के रूप में। A one, A two, A two जो Horizon है उसे ही ई Horizon कहते हैं। ई का मतलब क्या है पहले ये बता देते हैं। ई का मतलब आप जानते होंगे कि eluviation, E for eluviation term दी जाती है, एलुवियल Horizon भी कह सकते हैं इसे, है ना, एलुविएटेड Horizon कह सकते हैं। तो एलुविएटेड मतलब जिसमें से कुछ निकल गया हो, कि ये पिछले वीडियोस में मैं बहुत बार बता चुका हूँ, तो आप जानते होंगे कि इसे हम वॉशिंग आउट जोन कहते हैं। वॉशिंग आउट जोन मतलब इसमें से कुछ निकल गया है, कुछ मतलब क्या, कुछ मतलब जैसे कि silicate clay mineral, sesquioxides, sesquioxide यानी फेरस और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स, है ना, leaving a concentration of sand and silt particle, कि भाई क्ले पार्टिकल्स निकल गए तो पीछे बचा क्या, तो पीछे बचा सैंड और सिल्ट पार्टिकल। तो ये चीज़ें बच जाती हैं इस Horizon के अंदर। लेकिन मेन वाल हम देख रहे हैं जो हाँ, सेस्क्यू ऑक्साइड वगैरह है वो इसमें से निकल चुके हैं। तो निकल चुके हैं तो ये थोड़ा ब्लीच सा हो जाएगा, बेरंग सा हो जाएगा, है ना, Horizon. तो इसे भी आप याद रखें कि ये ई Horizon जो है वो क्या होता है, इसका कलर डाउन होगा, लाइटर कलर होगा। तो E is lighter in colour than A horizon. A horizon में तो ऑर्गेनिक मटेरियल भी प्रेजेंट था, हमने बात करी थी मिक्स्ड Horizon था, कुछ ना कुछ उसमें ऑर्गेनिक मैटर भी मिक्स्ड है, तो और साथ में मिनरल्स भी थे, तो इस वजह से वो थोड़ा सा डार्क होता है, लेकिन ये जो है वो लाइट कलर का होगा। क्लियर है। तो इसे हम कहते हैं ई Horizon. ई Horizon को ही A2 horizon कहा है, ठीक है। ए टू के नीचे जो है वो है A three. A three horizon क्या है, transitional horizon है। देखो मैंने जहाँ इस तरह से लाइंस बनाई हैं, इसका मतलब वो transitional horizon के रूप में रिप्रेजेंट करना चाहा है मैंने, है ना। तो यहाँ क्या है, ए थ्री का मतलब कैपिटल ए और बी नाम रिप्रेजेंट किया गया। transitional horizon जो कुछ प्रॉपर्टी ऊपर की रख रहा है, कुछ प्रॉपर्टी नीचे वाले Horizon की रख रहा है। तो यहाँ ए थ्री जो है मतलब कुछ प्रॉपर्टीज तो इसमें ए की हैं, A Horizon की हैं, लेकिन साथ में कुछ B Horizon की भी हैं। B Horizon का मतलब समझ गए आप, जो नीचे वाला Horizon है इसका, यानी हम देख रहे हैं आइलूवियल Horizon, है ना। B Horizon जो होता है वो आइलूवियल होता है। एलुवियल और आइलूवियल दो टर्म होती है ना, एलुविएशन और आइलूविएशन। कई बार आपने समझ लिया होगा इस चीज़ को, जानते होंगे आप कि कुछ निकल गया तो उस प्रोसेस को बोल दो इलुविएशन, ई फॉर इलुविएशन, और जिसमें निकल के आया है, जहाँ एक्यूमुलेट हुआ है, इकट्ठा हुआ है, उसको बोल दो आइलूवियल Horizon, है ना, I for आइलूविएशन, तो आइलूविएटेड Horizon. तो इस Horizon को हम कहते हैं B Horizon, है ना। तो ये B Horizon के कैरेक्टर्स भी कुछ हैं और कुछ ऊपर वाले कैरेक्टर्स भी हैं, तो इसे हमने क्या कह दिया, A three horizon, transitional horizon. इसी के नीचे जो है वो बी वन Horizon, तो बी वन Horizon भी एक तरह का transitional horizon ही है, जो हम देख रहे हैं कुछ कैरेक्टर ऊपर के, कुछ कैरेक्टर नीचे के रख रहा है। और जो मेन है वो है B two horizon. B two horizon वास्तव में हम क्या कह सकते हैं, वॉशिंग इन होता है। बी टू Horizon वास्तव में आइलुविएटेड Horizon होता है, जिसके अंदर वास्तव में कुछ एक्यूमुलेट हुआ है मेनली, तो हम देखते हैं वो बी टू Horizon में हुआ है, ठीक है। तो इसे आप याद रखिएगा कि बी टू जो है उसे आइलुविएटेड याद रखना है, ए टू जो है उसे इलुविएटेड याद रखना है, ठीक है। अब ए टू बी टू में कंफ्यूजन हो रहा हो तो यार थोड़ा सा ध्यान से सुनना पड़ेगा इस वीडियो को आपको, बाकी नहीं तो पीछे स्किप कर लो। स्पीड अगर टू एक्स पे चला रखी है तो थोड़ा सा धीरे कर लो, पर चीज़ें समझ आने लगेंगी अगर आप इसको एक बार दो बार सुनेंगे तो, है ना। तो इस तरह से है। और हम देख रहे हैं उसके बाद है सी Horizon. सी Horizon का क्या मतलब है, जोन ऑफ लीस्ट वीदरिंग, ये भी इंपॉर्टेंट टर्म है। सबसे कम वीदरिंग किस जोन में होती है, तो इसे ही कहेंगे सी Horizon को कहेंगे, ठीक है। Unconsolidated material under the solum. Solum, solum क्या होता है आप जानते हैं, सोलम मतलब लैटिन भाषा का वर्ड है, है ना, जिसका मतलब फ्लोर और ग्राउंड होता है। यह आपको दिमाग में बार बार फुट फुट के आता होगा ये लैंग्वेज है ना, कई बार हमको रटवा दी जाती हैं चीज़ें, तो वह सही बातें हैं, मैं कह नहीं रहा गलत नहीं है, कुछ याद होना भी चाहिए, सही बात है। तो सोलम जो है वो ए प्लस B Horizon को मिला के कहा जाता है, इसे भी याद रखें, है ना। तो ए प्लस B Horizon को मिला के कहते हैं। सी Horizon को सबस्ट्रेटम भी कहा जाता है, ये भी याद रखें। और this horizon is outside the zone of biological activity. C horizon के अंदर आपने जाना वीदरिंग सबसे कम होती है। साथ में ये भी याद रखना है कि यहाँ बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ यानी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की एक्टिविटीज़ वगैरह जो हैं वो भी सबसे कम होती है, ठीक है। और कुछ है जो सी Horizon में याद रखना है? नहीं चलेगा इतना। सी Horizon के नीचे कुछ है तो वो है पूरी रॉक, यानी चट्टान ही आगे नीचे, यानी इसको हम और तोड़ नहीं सकते, या तोड़ सकते तो हैं लेकिन वो क्या है, बहुत ज़्यादा कंसोलिडेटेड है। वो क्या था, अनकंसोलिडेटेड, मतलब बिखरा हुआ सा मटेरियल। कंसोलिडेटेड यानी मजबूती से बंधा हुआ मटेरियल है ना, तो अंडरलाइंग कंसोलिडेटेड रॉक, रॉक्स जो है उसे आर Horizon के रूप में कहते हैं। With little evidence of weathering, इनमें भी कुछ हद तक लिटिल एविडेंस देखे जाते हैं विदरिंग के। और बेड रॉक्स मेनली ये बेड रॉक को रिप्रेजेंट करती है। बेड मतलब नीचे का सबसे गद्दा हो गया, नीचे नीचे का बेड हो गया आपका, है ना, और उसके ऊपर क्या बन रही है, सॉइल्स बन रही हैं, तो इसे बेड रॉक कह दिया। और साथ में ग्रेनाइट, बेसाल्ट एटसेट्रा अलग अलग जो रॉक्स होती हैं उन वो इन इस रूप में नीचे देखी जाती हैं। तो कहने का मतलब आपको समझ आ गया, ये है आर Horizon, ठीक है। एक रेगोलिथ टर्म यूज़ की जाती है कि ए, बी और सी तीनों को मिला के क्या कह देते हैं, रेगोलिथ बोल देते हैं। तो उसको भी आप जानते होंगे, नहीं जानते हैं तो याद रखें। सोलम प्लस सी, ऐसे भी कह सकते हैं कि सोलम के अंदर सी Horizon को ऐड कर दें तो क्या बन जाएगा, रेगोलिथ बन जाएगा। याद है तो बढ़िया, नहीं याद तो कोई बात नहीं, कॉपी में लिख लीजिए, याद कर लीजिएगा, है ना, याद रखने वाली बातें। तो इस तरह से हमने क्या जान लिया, soil profile के बारे में अच्छे से बात कर ली, ओके। अच्छा, साथ में आपको कुछ लेयर्स के बारे में भी मैंने आपको शुरू में बताया था कि L, M और W इस तरह से कुछ लेयर्स भी बताई जाती हैं बुक्स में, है ना। तो L का मतलब होता है कि लिम्निक मटेरियल होता है इसमें। लिम्निक मटेरियल मतलब एक तरह से हम देखते हैं ऑर्गेनिक मटेरियल भी और साथ में मिनरल्स भी, दोनों का हम देखते हैं कॉम्बिनेशन फॉर्म, जो कि एल्गी और डायटम्स से बनता है। एल्गी और डायटम्स आप जानते होंगे कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं उनसे हम देख रहे हैं क्या होता है, इस तरह का Horizon क्रिएट होता है। और स्पेशली ये ध्यान रखिएगा, ये सिर्फ हिस्टोसोल में देखा जाता है, है ना। तो मेरी कोशिश है स्क्रीन पे ये सब कुछ मैं जो बोल रहा हूँ वो सामने आपके सामने लिखा हुआ आ जाए ताकि आप उसे नोट कर लें, है ना। और साथ में एक होता है एम Horizon. एम Horizon जो है, एम Horizon नहीं, M layer कहना चाहिए इसे। M layer जो है वो हम क्या रखते हैं कि M layer जो है उसके अंदर हम ये याद रखते हैं कि ये रूट लिमिटिंग सब सॉइल होती है। रूट लिमिटिंग यानी इसमें सॉइल की ग्रोथ, मतलब सॉरी रूट की ग्रोथ नहीं देखी जा सकती, रूट्स आगे पेनिट्रेट नहीं कर पाती, क्योंकि यहाँ हम देखते हैं कि जो प्लास्टिक हो गया या रबर हो गया, इस तरह के जो मटेरियल अगर सॉइल के अंदर लेयर के रूप में प्रेजेंट है तब उस कंडीशन में उसे M layer के रूप में नाम दिया जाता है। और साथ में लास्ट में हम जो देख रहे थे W LAYER, W का मतलब है वाटर लॉक्ड कंडीशन, है ना। आप समझते हैं कि भाई पानी जब ज़्यादा होता है सॉइल के अंदर तो सैचुरेटेड कंडीशंस, तो वहाँ उसे W LAYER के रूप में नाम दे दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ ये तीन लेयर के बारे में भी आप याद रखें। मेरी कोशिश है आपके सामने ये सब आ जाए। साथ में मैंने आपको कहा था कि वो subordinate distinctions होते हैं, है ना, तो उनकी भी लिस्ट मेरी कोशिश है स्क्रीन पर ही आ जाए। अगर स्क्रीन पे मैं आपके सामने रिप्रेजेंट नहीं कर पाया तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक पीडीएफ अवेलेबल है, आप उसे खोलिए, उसके अंदर आपको वो लिस्ट मिल जाएगी, तो आप उससे उसे याद कर सकते हैं या नोट डाउन कर सकते हैं। ओके, तो साथ ही मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि इस वीडियो से पहले के वीडियोज़ में हम फंडामेंटल्स ऑफ soil science के कई टॉपिक्स, स्पेशली मैं कहूँगा पीडोलॉजी से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स हैं उन्हें कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि इस वीडियो को लाइक करने से इस चैनल को तो सपोर्ट मिलेगा ही, साथ ही आप इस चैनल से और अच्छे से जुड़ सकते हैं, क्योंकि लाइक करने से इस चैनल के और भी जो वीडियोज़ हैं यूट्यूब आपको रिकमेंड करता रहेगा, तो आप इस चैनल से और अच्छे से जुड़ सकते हैं। आने वाले वीडियोज़ में हम soil physics के बारे में बात करने वाले हैं। soil physics के जो भी टॉपिक्स हैं मेरी कोशिश है वन बाय वन हम उनके बारे में भी बात करें। तो इसी तरह की वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिएगा AGRICULTURAL STUDIES से।